कम्मो के उसकी माँ लक्ष्मी ने कम उम्र में ही नाक कान छिदा दिए। बेचारी बहुत रोई, मगर उसकी माँ कट्टर बनी उसे पकड़ी रही। कम्मो रोती हुई बोली,
<laughs> माँ, हमें नहीं छिदवाने, फिर काहे ज़बरदस्ती करती हैं?
लक्ष्मी कम्मो को कसकर पकड़ती हुई बोली,
एक आध साल में ब्याह हो जाएगा तो क्या ऐसे ही मुँह लेकर जाओगी? लोग बात बनाएँगे कि जेवर न देने का कारण बेटी को बिना नाक कान छिदवाए भेज दिया।
कम्मो अभी आठ साल की ही थी, इन बातों को बेचारी क्या समझती। चौदह साल की होते होते ये बात समझ आई तो लक्ष्मी ने उसे चूल्हे, चौके और कढ़ाई बुनाई में उलझा दिया। उसके बाद तो उसे कुछ सोचने समझने का मौका ही नहीं मिला। दिमाग में कुछ बैठ गया था तो बस ये कि वह किसी के घर दुल्हन बनकर जाएगी तो वहां उसे हर कसौटी पर खरा उतरना है। सत्रह साल की उम्र में कम्मो की शादी अजय के साथ ठहर गई। कम्मो ने अपनी मां से पूछा,
माँ, क्या वहाँ जाड़े में सुबह बखत उठना पड़ेगा? और क्या, वहाँ तो सुबह चार बजे बिस्तर छोड़ना पड़ेगा। मुझे समय का कैसे पता चलेगा? कोई किताब पढ़ी होती तो घड़ी में समय भी देख पाती। ये क्या बात हुई, अनपढ़ लोग क्या समय नहीं जान पाते? चिड़ियों की चहचहाट से हम औरतें समय का अंदाजा लगा लेती हैं, तुम्हें भी ऐसे ही लगाना पड़ेगा।
कम्मो ने सुबह जल्दी उठने की आदत भी डाल ली और वो दिन आ ही गया जब कम्मो दुल्हन बनकर तैयार हो गई। बारात आने की आवाज सुनकर वह खिड़की की तरफ दौड़ी। लक्ष्मी ने हाथ पकड़कर उसे पीछे खींचते हुए कहा,
अरे सुन बिटिया, कहाँ जा रही है? माँ, मेरी बारात आ रही है, मुझे अपना दूल्हा देखना है, इसलिए खिड़की पर जा रही हूँ। पगला गई हो क्या? सुहाग रात से पहले पति का चेहरा ना तो देखते हैं और ना ही अपना दिखाते हैं। चलो अब घूंघट निकालो और चुपचाप अंदर जाकर बैठ जाओ। हाँ।
कम्मो ने मां की आज्ञा का पालन किया और घूंघट निकालकर अंदर बैठ गई। पति और पत्नी को एक दूसरे का चेहरा देखे बिना ही शादी हो गई। विदाई के समय लक्ष्मी बोली,
बिटिया, अपने मायके की लाज रखना, कभी किसी से ऊंची आवाज में बात मत करना, जबान मत लड़ाना। और ये घूंघट दो किलो की लाज है, इसकी मर्यादा का ख्याल रखना।
कम्मो मां से मिलकर रोती हुई बोली,
<laughs> माँ, मुझे नहीं जाना ससुराल, यहीं रहना है आपके पास।
सब बिटिया जाती हैं, मैं भी आई थी, इसलिए जाना तो तुम्हें भी पड़ेगा। अ, दामाद बाबू, अटैची में खाना पीना सब बांध दिया है, भूख लगे तो बस में खा लेना। वैसे भी लंबा सफर है, यहाँ से घोड़ा गाड़ी बस अड्डे तक पहुँचा देगी आपको।
अजय बाबू घोड़ा गाड़ी में नई नवेली दुल्हन के साथ बैठे हुए फूले नहीं समा रहे थे। कम्मो ने अभी भी लंबा घूंघट निकाला हुआ था।
ए, सुनो, अरे अब तो ये घूंघट हटा लो। देखो अब हम बस अड्डे पहुंच गए, यहां कोई जाने वाला नहीं है।
नहीं जी, माँ ने कहा है कि सुहागरात से पहले ना आपका चेहरा देखना है और ना ही अपना दिखाना है।
अजय ये सुनकर मुस्कुराया और बोला,
अच्छा बाबा ठीक है, जैसा तुम्हें ठीक लगे।
दोनों खचाखच भरी हुई बस में चढ़ गए। कम्मो को शादी के जोड़े में घूंघट निकाले देखकर किसी भले मानुष ने सीट भी दे दी। कम्मो का इतनी भीड़ और गर्मी के मारे दम घुटने लगा, फिर भी उसने घूंघट नहीं हटाया। करीब आधे रास्ते पहुंचने पर अजय के पेट में गुड़गुड़ होने लगी। अजय कम्मो से बोला,
अब सुनो, आगे जो स्टैंड आएगा ना, उस पर मुझे उतरना होगा। पेट खराब हो गया यार, लगता है शौचालय जाना पड़ेगा।
कम्मो को शादी में थकान होने की वजह से नींद आ गई थी। उसने अजय की बात नहीं सुनी। अजय को भी उसके घूंघट में पता नहीं चला कि वो सोई हुई है और वह आगे जाकर उतर गया।
अरे यहां तो दूर दूर तक कोई शौचालय दिखाई नहीं दे रहा, कहीं खेत या झाड़ भी नहीं है। अरे हाँ, वो उधर कोई खेत दिखाई पड़ रहा है, वहीं चला जाता हूं।
अजय जब तक शौच करके आया, बस जा चुकी थी। ये देखकर तो अजय का माथा घूम गया। अब वह क्या करे? शाम ढल चुकी थी, अंधेरा होने लगा। अब वह कहाँ जाए? दूसरी बस भी न जाने कब आएगी। और बस में कम्मो बेखबर बैठी हुई सो रही थी। रात के दस बज गए, बस खाली हो गई, लेकिन कम्मो अभी भी घूंघट निकाले हुए अकेली बैठी हुई थी।
ए घूंघट वाली सुनती हो, कहाँ उतरना है तुम्हें? अरे बस खाली हो गई है।
ये सुनकर कम्मो चौंक गई। उसने हल्का सा घूंघट उठाकर देखा तो सच में ही वहां कोई नहीं था।
अरे ये, ये कहाँ चले गए? अ, भैया तनिक देर और रुको, ये आते ही होंगे।
अरे भाई बस को खाली हुए एक घंटा हो चुका है, अब जल्दी से उतरो।
मैं कहाँ उतरूं? मेरे पति पता नहीं कहाँ चले गए। मुझे नहीं पता कि मुझे कौन गांव जाना है।
अरे बड़ी अजीब औरत है, ये नहीं पता कि कहाँ जाना है। अच्छा चलो उतरो, जहां जाना है जाओ।
कम्मो अटैची लेकर उतर गई। चारों तरफ अंधेरा था।
वह चलने लगी। समझ ही नहीं आया कि किधर जाए। मन में ख्याल आया कि वो उसे बिना बताए धोखा देकर बस में अकेला छोड़कर चले गए। तभी उसकी नज़र रास्ते में एक दुकान पर गई। वहाँ एक औरत सुनैना अपना सामान समेटकर दुकान बंद कर रही थी। कम्मो ने पूछा,
सुनो, ये कौन सी जगह है? ये माधोपुर है। तुम्हें कहाँ जाना है? दुल्हन लगती हो। मुझे पता नहीं कहाँ जाना है। आज ही विदा होकर ससुराल के लिए निकली हूँ। पता नहीं मेरे पति मुझे छोड़कर कहाँ चले गए। ऐसे कैसे चले गए? तुमने रोका नहीं, उनसे पूछा नहीं? पता चलता तो पूछती ना, मैं तो घूंघट में थी। पति से घूंघट? बड़ी अजीब बात है। अब कहाँ जाओगी?
कम्मो तो ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। कहाँ जाएगी उसे कुछ नहीं पता। सुनैना ने कहा,
अरे अरे, रोती क्यों हो? चुप हो जाओ। वो तुम्हें रात में अकेले छोड़कर भाग गया और तुम रोती हो। चलो रात में मेरे यहाँ ठहर जाओ, सुबह थाने में रपट लिखा देना।
रात में वह कहाँ जाती, इसलिए वह सुनैना के साथ उसके घर चली गई। एक छोटे से दुर्गंध वाले कमरे में जाते ही उसका मन खराब होने लगा।
तुम्हारा नाम क्या है? कम्मो। अच्छा कम्मो, अब सो जाओ, सुबह थाने चलना है। अब पुलिस ही तुम्हें तुम्हारी ससुराल पहुंचाएगी।
सुबह सुनैना कम्मो को थाने लेकर गई और कहा,
दरोगा साहब, इसका पति इसे छोड़कर भाग गया है, इसीलिए आपके पास आई है ताकि अपने ससुराल जा सके।
हम्म क्या नाम है पति का? अरे बोलो, क्या नाम है पति का?
माँ ने पति का नाम लेने से मना किया है। नाम लेने से ना पति की उम्र घटती है।
देखो, बताना तो पड़ेगा। बिना नाम और पति के तुम्हारे पति को कैसे पकड़ेंगे?
उन्हें किस लिए पकड़ोगे?
क्यों? तुम्हें छोड़कर नहीं भागा है वो? अब जल्दी उसका और अपनी ससुराल का नाम बताओ।
अच्छा, उनका नाम अजय और ससुराल का याद नहीं।
मुझे तो लगता है ये लड़की हमें गुमराह करने की कोशिश कर रही है। अंदर कर दूँ?
हमें सचमुच याद नहीं कि ससुराल का क्या नाम है। सब लोग कम्मो की ससुराल कहते थे।
अब ये कम्मो कौन है?
अरे हमारा ही नाम कम्मो है।
पूरा नाम क्या है?
पूरा नाम कौन सा, पुकारने वाला या जन्म पत्री का?
ना जाने आज किससे पाला पड़ गया। अरे भाई, स्कूल का ही बता दो।
हम कभी स्कूल ही नहीं गए। वैसे जन्म पत्री का नाम कामिनी है। दादी से लिया नहीं जाता था, वो कमीनी कहती थी, इसलिए सब कम्मो कहने लगे।
शायद इसी कारण तुम्हें तुम्हारा पति छोड़कर भाग गया कि तुम अनपढ़ हो। अच्छा, हुलिया बता सकती हो? कैसा दिखता है, क्या पहना है?
कैसे बताएं, हमने उन्हें देखा ही नहीं, हम तो घूंघट में थे ना।
हे भगवान, ऐसा केस तो मैंने कभी देखा ही नहीं। जाओ, तुम्हारा पति अब नहीं मिलने वाला।
क्या बिना नाम और पते के कम्मो अपने पति को ढूंढ पाएगी? जानने के लिए अगला एपिसोड जरूर देखें।